तो अगर आप ethical hacking सीखना चाहते हो और आप जानना चाहते हो best online ethical hacking course, तो आप बिल्कुल सही वीडियो को देख रहे हो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो प्लीज वीडियो को पूरा देखना। और कोर्स बताने से पहले मैं आपको दो चीज के बारे में बताना चाहूंगा। पहला कि हैकिंग और ethical hacking में क्या डिफरेंस होता है, एंड दूसरा कि आपको क्यों ethical hacker बनना चाहिए। Hey everyone, this is Amit and welcome back to another video. तो अगर आप इस चैनल पे नहीं हो तो मैं आपको बता दूं, मैं इस चैनल पे programming, computer science, software engineering, web development, Android development, machine learning, AI, data science, ethical hacking का वीडियो बनाता हूं। तो अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है then make sure to subscribe the channel and साथ में बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे भी क्लिक कर लेना, जिससे आपको कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हैकिंग और ethical hacking में क्या डिफरेंस होता है। हैकिंग में हैकर्स किसी भी सिस्टम का वल्नरेबिलिटी का फायदा उठाकर सिस्टम को हैक करके एक्सेस लेने का कोशिश करता है, और ethical hacker ऑनर का परमिशन से वल्नरेबिलिटी को सिस्टम में खोजता है ताकि सिक्योरिटी इशू को फिक्स किया जा सके, जिससे कोई भी हैकर्स उसको फायदा ना उठा सके। यह होता है basic difference between hacking and ethical hacking. और सेकेंड में हम लोग बात करते हैं कि आपको क्यों ethical hacker बनना चाहिए। According to a survey quoted by New York Times, जो ग्लोबल इंडस्ट्री है हैकिंग का, which is a part of cyber security, ये लगभग प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि लगभग 2025 तक 3.5 मिलियन जॉब क्रिएट करने वाला है। इससे आप समझ सकते हो कि इंडस्ट्री में कितना ज्यादा डिमांड है ethical hacker का। ऐसे में अगर आप ethical hacker बनना चाहते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा डिसीजन हो सकता है, जिससे आप बहुत ही आसानी से किसी भी कंपनी में जॉब कर सकते हो, राइट। तो बिना किसी देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जो हम लोग का पहला कोर्स है वो है ethical hacking beginner course in Hindi. इस कोर्स में मुझे दो बात सबसे अच्छा लगता है। पहला कि यह कोर्स beginner के लिए है। अगर आप ethical hacking में बिल्कुल नए हो, आपको ethical hacking के बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, क्योंकि यह कोर्स beginner के लिए ही बनाया गया है। इस कोर्स से आप स्टार्ट कर सकते हो अपना ethical hacking का जर्नी को। और दूसरा यह है कि ये कोर्स हिंदी में है, तो अगर आप इंग्लिश में अगर आप असहज महसूस करते हो तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। और यह कोर्स यूडेमी पर अपलोडेड है, तो आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो इस कोर्स को। और दूसरा जो हम लोग का कोर्स है वो है फंडामेंटल ऑफ ethical hacking. यह कोर्स भी यूडेमी पे अपलोडेड है, तो आप इस कोर्स को यूडेमी से परचेज कर सकते हो। और इसका नाम से ही पता चलता है कि जितना भी फंडामेंटल होता है ethical hacking का, सब इसमें आपको सिखाया जाएगा। वो सारे टूल्स आपको सिखाए जाएंगे जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ethical hacker बनने के लिए। यह कोर्स भी बहुत अच्छा है। जितना भी मैं इस वीडियो में आपको कोर्स बता रहा हूँ, इस सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप डेफिनेटली आप वहां से डायरेक्ट इस कोर्स को परचेज कर सकते हो। और उससे पहले एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जितना भी यूडेमी का कोर्सेस है सबका लिंक है वो एफिलिएटेड लिंक है। अगर आप इस लिंक से परचेज करते हो तो कहीं ना कहीं इस चैनल को आप थोड़ा सपोर्ट भी करोगे, जिससे मैं आपके लिए और ज्यादा बेटर कंटेंट बना सकूं एट free ऑफ कॉस्ट, और आपको इससे एक रुपया भी घाटा नहीं होने वाला है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप कोर्स को परचेज करते हो तो प्लीज आप इसी लिंक से परचेज करना, जिससे आप इस चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हो। जो हम लोग का थर्ड कोर्स है वो है introduction to ethical hacking. यह कोर्स ग्रेट लर्निंग के द्वारा बनाया गया है। तो ग्रेट लर्निंग भी अपने आप में बहुत ही अच्छा एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। अगर आप यह कोर्स करते हो तो आप बहुत कुछ सीख सकते हो। इस वीडियो में जितना भी मैं कोर्स बताने वाला हूँ सबको मैं डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूंगा, क्योंकि उससे वीडियो लंबा हो जाएगा और उसका कोई मतलब नहीं बनता है। क्योंकि जितना भी मैं कोर्स बता रहा हूँ सब one of the best course है ethical hacking के ऊपर, राइट। तो आप सिंपली उस कोर्स को लिंक पर क्लिक करके उस कोर्स को विजिट कर सकते हो और इस कोर्स से रिलेटेड जितना भी सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है सबको रीड कर सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा। जो हम लोग का फोर्थ कोर्स है वो है ethical hacking basic काली 2021। इस कोर्स में बेसिकली आपको जो काली लिनक्स जो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो स्पेशली हैकिंग के लिए ही बनाया गया है, उसको आप किस तरह से यूज कर सकते हो, उसमें क्या क्या टूल है जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा हैकिंग करने के लिए, उस सब चीज के बारे में इस कोर्स में सिखाया गया है। तो आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, राइट। तो डेफिनेटली मैं बोलूंगा अगर आप कोई और ethical hacking का कोर्स करते हो जो इंट्रोडक्शन है, उसके बाद आप ये कोर्स को जरूर करना, क्योंकि एज अ हैकर आपको काली लिनक्स डेफिनेटली आनी चाहिए। जो हम लोग का नेक्स्ट कोर्स है वो है learn ethical hacking and penetration testing online. यह कोर्स भी बहुत ही कमाल का है। इसमें आपको पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में बताया गया है। इसमें आपको ethical hacking के जितना भी बेसिक चीज है उसके साथ जो पेनिट्रेशन टेस्टिंग कैसे किया जाता है, कितना इंपॉर्टेंट होता है पेनिट्रेशन टेस्टिंग करना, कैसे आप पेन टेस्टर बन सकते हो, इसके बारे में काफी अच्छा से सिखाया गया है। यह कोर्स भी आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। अगर आपको ethical hacker बनने का पूरा जुनून है तो आप इस कोर्स को भी डेफिनेटली चेकआउट करना। ये कोर्स भी बहुत अच्छा है। ये सब कोर्स का जो डिटेल है वो सब मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, तो आप वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हो, राइट। जो हम लोग का सिक्स्थ कोर्स है वो है एडुरेका cyber security course. ये कोर्स एडुरेका ने बनाया है, तो ये आपको एडुरेका के वेबसाइट पे मिलेगा। अगर आप एडुरेका को फॉलो करते हो यूट्यूब पे तो आपको इस तरह का बहुत सारा कोर्स free में मिल जाएगा यूट्यूब पे, तो वहां से भी आप सीख सकते हो। ठीक है, अगर आप इस कोर्स को करना चाहते हो तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एडुरेका के वेबसाइट पे जाके इस कोर्स को पढ़ सकते हो। I think मुझे नहीं पता है कोर्स पेड है या free में है, लेकिन जो भी है मैं आपको स्क्रीन में दिखा दूंगा, आप समझ के देख लेना कि कोर्स free है पेड है। Last but not the least, जो हम लोग का नेक्स्ट कोर्स है वो है पेनिट्रेशन टेस्टिंग डिस्कवरिंग वल्नरेबिलिटी। यह कोर्स आपको EDX पे मिलेगा और EDX एक ऑनलाइन इंटरनेशनल लर्निंग प्लेटफॉर्म है। EDX पे जितना भी कोर्स होता है, जो ज्यादातर कोर्स होता है जो बड़ा बड़े इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है, उसका कोर्स आपको मिलता है, राइट। तो EDX भी बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। यहाँ से आप डेफिनेटली ethical hacking का और पेनिट्रेशन टेस्टिंग का कोर्स आप कर सकते हो, जो मैं अभी बता रहा हूँ आपको। इसमें आपको बताया गया है कि आप किस तरह से किसी भी सिस्टम का स्कैन कर सकते हो और पता कर सकते हो उसका वल्नरेबिलिटी ऑफ फ्लोज को, जिससे आपको उसको ठीक कर सको। तो ये कोर्स भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा है, तो आपको डेफिनेटली इसको करना चाहिए। तो प्लीज मुझे कमेंट में आप बताना है कि इसमें से कौन सा कोर्स है जो आपको अच्छा लगा और कौन सा कोर्स आप करने वाले हो। और अगर आप कोई ऐसा कोर्स जानते हो जो आपने पहले कर रखा है या फिर आप रिकमेंड करना चाहोगे दूसरों को, तो प्लीज कमेंट में बताना हम सबको। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हो तो इससे यूट्यूब एल्गोरिथम को पता चलता है कि वीडियो बहुत ज्यादा अच्छा है और वो ज्यादा से ज्यादा लोग को रिकमेंड करता है। तो उसके लिए डेफिनेटली लाइक कर देना। शेयर करो अपना फ्रेंड के साथ, अपना कॉलेज फ्रेंड में, कॉलेज के ग्रुप में या कोई और प्रोग्रामिंग ग्रुप, हैकिंग ग्रुप में, जिससे वो लोग को पता चले और वो लोग भी ये कोर्स को करे और सीखे। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, this is Amit and signing off.